Hello students, this is Sanju Thakur. Now welcome to Target Focus one step toward success best learning platform YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो जो भी आज हमारे साथ नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सभी तक सबसे पहले पहुंच सकें। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं सेवन्थ सेशन 5000+ प्रश्नों के संग्रह का, जो आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए उपयोगी रहेंगे। तो जिस किसी को भी सेशन का pdf format चाहिए तो हमारा टेलीग्राम चैनल है, उसको फॉलो कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। और जिसका भी hp police constable का एग्जाम है तो इस सेशन को ज़रूर अटेंड कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर हम जीके के important question discuss कर रहे हैं। तो कंटिन्यू कर लेते हैं आज के सेशन को। तो आज का पहला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने किस शासक के शासनकाल में निवारण प्राप्त किया था? तो निवारण यानी गौतम बुद्ध की मृत्यु को बोला था महापरिनिवारण। तो ये किस शासक के शासनकाल में होता? तो ये शासक था अजातशत्रु। अगला क्वेश्चन है, उसने कहा था किस साहित्यकार की प्रसिद्ध कहानी है? उसने कहा था ये किसकी है भाई? चंद्रधर शर्मा गुलेरी की। अगला क्वेश्चन है, वर्षा की बूंदों के गोलाकार होने का क्या कारण है? तो वर्षा की बूंदें गोलाकार क्यों होती है भाई? ये होती है ड्यू टू सरफेस टेंशन यानी पृष्ठ तनाव के कारण। तो अगला क्वेश्चन है, आर्थिक नियोजन किस सूची में है? तो आर्थिक नियोजन होता है समवर्ती सूची में, और पिछले कल हमने डिस्कस किया था पंचायती राज की सूची में होता है, तो वो होता है राज्य सूची में। अगला क्वेश्चन है, ग्रीनोकाइट किसका अयस्क है? ग्रीनोकाइट किसका अयस्क है? यह है कैडमियम का अयस्क। अगला क्वेश्चन है, बौद्ध संघ में प्रवेश को क्या कहा जाता है? तो बौद्ध संघ में प्रवेश को कहा जाता है उपसंपदा या फिर प्रव्रज्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माखनलाल चतुर्वेदी की कौन सी कविता स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान चर्चित रही? तो ये थी पुष्प की अभिलाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओबरा किसके लिए जाना जाता है? ओबरा किसके लिए जाना जाता है? ये जाना जाता है ताप विद्युत गृह के लिए। अगला क्वेश्चन है, किस आवृत बीजी कुल से संतरा संबंधित है? तो यह है रूटेसी से संबंधित। तो अगला क्वेश्चन है, किस शेयर के धारक ही कंपनी के वास्तविक स्वामी होते हैं? तो इक्विटी शेयर के धारक जो होते हैं ये होते हैं कंपनी के वास्तविक स्वामी। तो अगला क्वेश्चन है, फरीद को शेर खां की उपाधि किसने दी थी? तो फरीद को शेर खां की उपाधि दी थी बहार खां लोहानी ने। अगला क्वेश्चन है, निशस्त्र सेनानी कविता की रचना किसने की? निशस्त्र सेनानी इसकी रचना की थी माखनलाल चतुर्वेदी ने। अगला क्वेश्चन है, सामाजिक सुरक्षा एवं सामाजिक बीमा किस सूची में है? तो सामाजिक सुरक्षा और सामाजिक बीमा आता है समवर्ती सूची यानी कंकरेंट लिस्ट में। तो अगला क्वेश्चन है, किसने मनसबदारी व्यवस्था में एक नई प्रथा मशरूत की शुरुआत की? तो मशरूत की शुरुआत की थी औरंगजेब ने। तो अगला क्वेश्चन है, शेर खान ने शेरशाह की उपाधि किस युद्ध के जीतने के बाद धारण की? तो शेर खान ने कौन से युद्ध को जीतने के बाद शेरशाह की उपाधि धारण की? तो ये था चौसा का युद्ध, और ये चौसा का युद्ध हुआ था 26 जून पंद्रह को कब हुआ था भाई? 26 जून पंद्रह को। और चौसा का युद्ध लड़ा गया था किसके बीच? मुगल सम्राट हुमायूं और अफगान शेरशाह सूरी के बीच। और इस युद्ध में जो है शेरशाह विजयी हुआ था और उसने क्या किया था? खुद फरीद अल दीन शेरशाह का ताज पहना था। क्या किसका ताज पहना था? फरीद अल दीन शेरशाह का ताज पहना था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जल विद्युत शक्ति गृह सर्वप्रथम कहाँ स्थापित किया गया था? तो भारत का जो पहला जल विद्युत शक्ति गृह था ये कहाँ स्थापित हुआ था? ये हुआ था दार्जिलिंग में स्थापित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य काल में वन विभाग का प्रमुख अधिकारी क्या कहलाता था? तो मौर्य काल में जो है वन विभाग का प्रमुख अधिकारी कहलाता था आठविक। तो अगला क्वेश्चन है, तेज आंधी आने पर टिन की छत का उड़ जाना किस सिद्धांत पर आधारित है? तो यह है बर्नौली की प्रमेय पर आधारित, यानी बर्नौली थ्योरम पर आधारित। अगला क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन शुरू होने के समय कौन भारत का वायसराय था? तो असहयोग आंदोलन कब हुआ था? 1920 में। तो उस वक्त था वायसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड। तो अगला क्वेश्चन है, एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है? तो एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। अगला क्वेश्चन है, मूर्ति देवी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो मूर्ति देवी पुरस्कार दिया जाता है साहित्य के क्षेत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अंग को आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है? तो आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है पलिहा को। तो अगला क्वेश्चन है, राज्य सरकार को कानूनी मामलों में सलाह देने के लिए कौन अधिकृत है? तो राज्य सरकार को जो है कानूनी मामलों में सलाह देने के लिए होता है महाअधिवक्ता अधिकृत, यानी जो एडवोकेट जनरल होता है वो क्या होता है, स्टेट गवर्नमेंट का क्या लीगल एडवाइज़र होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि का वेग अधिकतम किसमें होता है? तो ये अधिकतम होता है लोहे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वायसराय के शासनकाल में भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ हुआ? तो भारत छोड़ो आंदोलन किसके शासनकाल में प्रारंभ हुआ था? तो उस वक्त थे भारत के वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो। तो ध्यान दीजिएगा, जो क्विट इंडिया मूवमेंट था ये कब शुरू हुआ था? ये हुआ था 8 अगस्त 1942 को शुरू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकृतिक रेशम के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान प्राप्त है? तो यह सेकंड, यानी प्राकृतिक रेशम के उत्पादन में जो है भारत का सेकंड रैंक है इन वर्ल्ड। तो अगला क्वेश्चन है, किसे धर्म सुधार आंदोलन का प्रातःकालीन तारा कहा जाता है? तो धर्म सुधार का प्रातःकालीन तारा कहा जाता है जॉन विक्लिफ को। तो अगला क्वेश्चन है, मानव विकास सूचकांक यानी H D I human development index किस अर्थशास्त्री की देन है? तो यह है महबूब उल हक की देन। और इंडिया का रैंक इसमें है 131 आउट ऑफ कितना, 189 कंट्रीज़। तो अगला क्वेश्चन है, मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता किस वर्ष शुरू हुई थी? तो मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता शुरू हुई थी 1951 में। और वर्तमान में मिस वर्ल्ड है कैरोलिना बिलावस्का, जो कहाँ से है? पोलैंड से। तो अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अंग समाजवादी व्यवस्था स्थापित करने की प्रेरणा देता है? तो भारतीय संविधान का वो कौन सा अंग है जो समाजवादी व्यवस्था स्थापित करने की प्रेरणा देता है? तो वह है राज्य के नीति निर्देशक तत्व।
तो राज्य के नीति निर्देशक तत्व यानी directive principles of state policy ये भारतीय संविधान के पार्ट फोर्थ और आर्टिकल नंबर 36 टू 51 से संबंधित है। तो अगला क्वेश्चन है, रक्त में प्लाज्मा की मात्रा कितनी होती है? तो रक्त में जो है प्लाज्मा की मात्रा होती है 60 परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक का कौन सा शिलालेख धार्मिक सहिष्णुता के सिद्धांत को समर्पित है? तो कौन सा शिलालेख है भाई अशोक का जो क्या है धार्मिक सहिष्णुता के सिद्धांत को समर्पित है? तो यह है ट्वेल्थ शिलालेख यानी बारहवां शिलालेख। तो अगला क्वेश्चन है, कौन सा पुरस्कार एशियाई नोबेल पुरस्कार के नाम से जाना जाता है? तो यह है रेमन मैग्सेसे पुरस्कार। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा चैनल अंडमान द्वीप को निकोबार द्वीप से अलग करता है? तो अंडमान द्वीप को निकोबार द्वीप से कौन सा चैनल अलग करता है? तो यह है दस डिग्री चैनल। तो अगला क्वेश्चन है, उपभोक्ता के बचत का सिद्धांत किसके द्वारा पारित किया गया? उपभोक्ता के बचत का सिद्धांत पारित किया गया था अल्फ्रेड मार्शल द्वारा। तो अगला क्वेश्चन है, कुषाण वंश के किस शासक ने केवल तांबे के सिक्के चलाए? तो कुषाण वंश का वो कौन सा शासक था जिसने केवल किसके सिक्के चलाए थे? तांबे के सिक्के। तो था कुजल कडफिसेस। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य की श्रव्यता सीमा कितनी होती है? तो मनुष्य की श्रव्यता सीमा होती है बीस हर्ट्ज से लेकर बीस हज़ार हर्ट्ज तक। तो अगला क्वेश्चन है, संविधान के अधिकांश अनुच्छेदों को संशोधित करने के लिए कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है? तो ये अपनाई जाती है साधारण बहुमत। अगला क्वेश्चन है, अम्लराज में नाइट्रिक एसिड और हाइड्रोक्लोरिक एसिड का अनुपात क्या होता है? तो अम्लराज में जो है नाइट्रिक एसिड और हाइड्रोक्लोरिक एसिड का रेशो होता है वन रेशो थ्री। तो अगला क्वेश्चन है, मुगल काल के किस बंदरगाह को बाबुल मक्का या फिर मक्का द्वार कहा जाता था? तो बलौच बंदरगाह को कहा जाता था बाबुल मक्का या फिर मक्का द्वार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो नोबेल पुरस्कार से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला थी मदर टेरेसा। तो अगला क्वेश्चन है, आर्थिक गतिशीलता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो आर्थिक गतिशीलता का सिद्धांत प्रतिपादित किया था डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्टोव ने। तो अगला क्वेश्चन है, मुगल कालीन किस व्यवस्था के तहत प्रशासनिक व्यवस्था का सैन्यकरण किया गया? तो किस व्यवस्था के तहत जो है प्रशासनिक व्यवस्था का सैन्यकरण किया गया था? ये किया गया था मनसबदारी व्यवस्था के तहत। तो अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम किस भारतीय साहित्यकार को नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? तो रविंद्रनाथ टैगोर प्रथम साहित्यकार थे भारत के, जिनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, प्लाज्मा में प्रोटीन किस अवस्था में पाया जाता है? तो प्लाज्मा में प्रोटीन पाया जाता है कोलॉइड अवस्था में। तो अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय महिला आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? तो राष्ट्रीय महिला आयोग का गठन किया गया था 1990 में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पित्रादुरा का सर्वप्रथम प्रयोग किसके मकबरे में किया गया था? तो पित्रादुरा का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था हुमायूं के मकबरे में। और जो पित्रादुरा है ये क्या है? एक डेकोरेटिव आर्ट है।
तो अगला क्वेश्चन है, किसके शासनकाल में दो अस्पा और सिंह अस्पा रैंक लगाया गया? तो ये लगाया गया था जहांगीर के शासनकाल में। और जो दो अस्पा और सिंह अस्पा ये किससे संबंधित है? मनसबदारी व्यवस्था से संबंधित। अगला क्वेश्चन है, साहित्य में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित प्रथम अश्वेत लेखिका कौन है? तो साहित्य में जो है नोबेल पुरस्कार से सम्मानित प्रथम अश्वेत लेखिका है टोनी मॉरिसन। अगला क्वेश्चन, नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो नाथुला दर्रा है सिक्किम में। तो आज के सेशन में इतना ही करते हैं। I hope so आप सभी को आज का सेशन पसंद आया होगा। तो अगर पसंद आया होगा तो लाइक से सब्सक्राइब कीजिए Target Focus यूट्यूब चैनल को और बने रहिए हमारे साथ, यानी Target Focus यूट्यूब चैनल की टीम के साथ।